प्लांट्स जो उगाने और उनके जो जानवरों की देखबाल करने और उनकी बसने की प्रिक्रिया को जो मतलब वहाँ एक जगह पर उसने प्लांट लगा कर रहना शुरू कर दिया और जानवरों को पालना शुरू कर दिया और इसी को इसके डोमेस्टिकेशन या उसके बसने की प्रिक्रिया कहा गया है very often plants and animals that are attendant by the people become different from wild plants and animals this because people select plants and animals for domestication अब दिखे स्ट्रेंट अब क्या है अपनाए गए जो ये थे ना जो प्लांट से और जो अनिमल से अक्सर ये क्या है जंगली पोधों वे जानवरों से अलग थे और इसकी वज़े से ही क्या हुआ कि बसनी की प्रिक्रिया की मतलब उन्हें अपना नीशुरू कर दीया अपनाए गए और जो प्लांट स और जो एनिमल का उन्हों ने स्लेक्ट किया क्यों क्यों से पाल ले और क्यों से नहीं पाल ले और एक्जामपल के लिए देखे स्ट्रेंटS आवे for example they select those plants and animals that are not prone to diseases they also倒bas साइस ग्रीन एंड है स्टाल्ग कैपेबल फॉर ए बियरिंग दा वेट ऑफ दा राइप ग्रीन सीड्स फ्रॉम स्लेक्टिट प्लांट्स आर देखिए प्रिजर्वड फ्रों शॉन इंशर देट न्यू प्लांट्स विल है दा सेम क्वालिटी अब देखिए स्ट्रेंट्स अ सेमिकर्प्ल क्या हुँा प्लांट्स अपने जन्वर Whoo Rae कि यही नहीं वी तैंशन को कुनते ते जीन के क्या हूँ जिनके घ्रेंज बड़े दाने थीक्यां हो और सातकर में छेंट्ट्स आहिस ग्रें औ। मतलब जो उनके मतलब मजबूत डंठल अनाज के पके दानों के भार को संभाल सके ठीक है उन्होंने इस तरह के स्लेक्ट करना जो स्टाल कहना स्ट्रोंग स्टाल को उनका ठीक है तना मजबूत हो उनका और देखिए और फिर है ताकी फिर से उगाने के लिए उन्हें क्या इसकी जुरूरत पड़े और जो सेम वालेटी उसलाव अच्छी क्वालेटी के उन्होंने इस तरह से स्लेक्ट किया अब देखिए नेक्स्ट है देखिया स्लुएंट्स अमंगस्ट ऐनिमल तो जेट आर देखिए यह देखिए उसके बाद है अमंगस्ट आनिमल दोज आटार इनिमल और जानवरों के आगे खिए हुआ है उन्हों ने क्या उन्हों से ही जनेटली मतलब क्या आप्साइ प्रेजिनन के लिए ये उन्हें चुना गया और जो आम तोर पर क्या थे जो आम तोर पर स्ट्रेंट के डॉमेस्टिक एनिमल थे जो मतलब की जो ब्रीडिंग के लिए भी ऐसे ही एनिमल को चुना गया जो मतलब वाल्ड एनिमल से कम मतलब ऐसे नहीं थे जंगली जानवर ना अपनाए गपने प्रोपयों जगली जनल्वरों से जोनों आपनाए थे और भी Damon grants जंगली जनवरों तुन जड़े भी आपनाए थे फार जंगले जनल्वरों से जोनों और भीन लें छोषिए आपैयों बीक्राइन कहीं रमनेIST अब कि आप इसमें पिक सकते हो यह टीट के सेट और इसमें आपको डान ज़ंग्ली जो बताए गया उसके बारे में ठीक है आप आपकि नेक्सटिकेशन डान ज़ूमेस्टिकेशन स्टुरेंट लूटि के बसने की तिया मतलब रहने की एक बसने की प्रिगए चाहर बसने अब क्या हुआ यह देखें बसने के प्रिक्या पुरी दुनिया में धीरे धीरे चलती रही है करीब 12,000 साल पहले शुरू हो गई थी आप देखें वर्चुली आल दा प्लांट्स एंड आइनिमल परड्यूस देट वी यूज एस फूर टूड़े इस रिजर्ट डॉमेस्टि टूबी डॉमेस्टिकेटिड वर्वीट एंड बार्ले दा अर्लियस डॉमेस्टिकेटिड एनिमल्स इंक्ल्यूड शीप एंड गौट अधिके क्रिशी के लिए अपनाई गई सबसे जो पुरानी फसल बताई है स्टुरूंट वो है वीट और बार्ले ठीक है गेहूं और और उसी तरह से सबसे जो पहले जो पाल तु जिस जानवर को बनाया गया वो बताया गया स्टुरूंट देखे कुट्टे के बाद भेड बकली आते हैं अब उसके बाद है न्यू वी ओफ ए लाइफ ठीक है एक नई एक मतलब न्यू वे एक लाइफ का निया तरीका अब उ कर देखो कि तुम पाओगे इसे जो ग्रों होने में कुछ वक्त लगता है ठीक है दिस में भी फोर रे सर्वल डेज वीक्स मंस एंडे सम केजिस एर अब क्या होते है इसमें कुछ दिन भी हो सकते हैं कुछ महीने और फिर साल तक भी लग सकता है अब देखे वह उसके नेच लॉंग टाइम अब इसी से क्या हुआ आप देखिए अब उस पेड की या जो उन्होंने प्लांट लगाया उसकी देख बाल के लिए उसे क्या लंबे समय तक एक सान पर रहना पड़ता था और उसके बाल लुकिंग आफटर दा प्लांट उसकी देख बाल करने के लिए उस को बचाने के लिए उसे एक सान पर रुपना पड़ा तील दा ग्रेन जब तक वो क्या ना हो जाए जब तक स्ट्रेंट उसकी कटाई या उसके से उसे अनाज ना मिल जाए ठीक है और अनाज का फिर क्या हुआ एंड दैन ग्रीन हैड भी टू यूस केरफली और अनाज का उ किफ्ट के रूप में या भंडारन के रूप में अनाज का उपी हो गया यह फिर उसके बाद दिखिए नेक्स्ट एस्ट्रेंट एस ग्रेन हैड तू स्टोर्ट फोरे बोथ फूड एंड सीड पीपल हैड पीपल हैड तू थींग अवे स्ट्रोंगिंग इट मैनी एरियास देख बिगेन मेकिंग लार्ज क्लेए पोर्ट और वो बास्केट्स डर्क पीट्स इन्टू ग्राउन अब देखिए अब क्या हुआ इलाके में लोगों ने मिठी के बड़े बरतन बनाई टोक्रियां बुनी या फिर जमीन में खड़ाख होता और देखिए उसके बाद है यू ठिंक हंटर गैदर्स वुड्यू मेट यूज पोर्ट गिवन गिव रीजन फोर यूर आंसर अब क्या देखिए क्या तुमने लगता है कि जो हंटर या फूट गैदर करने वाले जो बरतन वाले बरतन बनाते थे उनका प्रियोग करते होंगे या अपने मतलब जो आप इनिमल मल्टिपलाई नैचरली अब आपको पते है जो ये बताए कि अनिमल्स है वो आपको पते है के वो देखिए वो है नैचरली है बिसाइट ये आर लूविउकिंग आफटर कीरफुली अब उसकी कैंपाल अगर जानवर के उसकी देख बाल की जाए तो उसकी भी संख् बढ़ती जाती है ठीक है प्रोवाइड वो आपको क्या करवाएगा मिल्क प्रोवाइड करवा रहा है विच एन इंपोर्टन सोर्स फूड है और मीट है वो रिक्वाइर पूरी कड़ा जो भी आपकी रिक्वाइर है इन ओडर वर्ट्स दूसरे वर्ट्स में हम कर सकते हैं अनिमल डैट आर रियर कैन बी यूज़ एस इस्टोर ओफे फूड और जो अनिमल है वो भी क्या है स्टुएंट देखे दूसरे शब्दों में हम क्या कर सकते हैं पशुपालन भोजन के बंधारन का एक तरीका है अब कै भोजन के अतरिक्त जानवरों से क्या क्या मिल सकता है यह कै आज के जानवरों का अप्योग किस लिए होता है ठीक है यह आप से स्टुएंट यह कोश्चन्स यह आप अपने मतलब यह इसके आपको खुद से ही इसके आंसर ढूंने है आप देखिए नेक्स जो हमारा चैप्टर जो रहे गया है वो हम हमारी नेक्स क्लास में करने वाले हैं ओके थैंक्स ट्रेंट्स